अस्सलाम वालेकुम। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के प्रोग्राम AIOU Magzine में आपकी मेज़बान कुर्रतुलैन हाजिर है। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि इस प्रोग्राम का मकसद आपको यूनिवर्सिटी के शब रोज़ के बारे में इत्तलाआत बहम पहुँचाना है। यूनिवर्सिटी की रोज़मर्रा की सरगर्मियाँ, तकरीबात, वर्कशॉप्स, दाखिले, सेमिनार, मेलिंग और बहुत कुछ जो आप यूनिवर्सिटी के मुतल्लिक जानना चाहते हैं हमारे प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। अज़ीज़ तलबा, सेमेस्टर बहार 2008 के दाखिले बंद हो चुके हैं और यकीनन वो तलबा और तालिबात जिन्होंने इस सेमेस्टर में फ़्रेश दाखिला लिया है मेलिंग के इंतज़ार में होंगे। आपको बताते चलें कि मेलिंग का प्रोसेस 10 अप्रैल 2008 से शुरू होने वाला है। पहले से दाखिल तलबा और तालिबात को रिज़ल्ट इंटीमेशन हो गई है। अगर किसी वजह से आपको रिज़ल्ट नहीं मिला है तो आप हमारी वेबसाइट www.aiou.edu.pk पर अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। नाजरीन, इस सिलसिले में यूनिवर्सिटी के vice chancellor professor doctor Mahmudul Hasan Butt कहते हैं,
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहार सेमेस्टर 2008 के लिए मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम उन तलबा को जो कंटिन्यूइंग स्टूडेंट्स हैं और जो नए स्टूडेंट्स हैं। हमारे कंटिन्यूइंग स्टूडेंट्स हमारे फासलाती निज़ाम को अच्छी तरह जानते हैं। जो नए तलबा और तालिबात अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में पहली दफ़े आ रहे हैं, उनके लिए ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि फासलाती निज़ाम किन अक़दार पे बना है और आपसे हमारी क्या तवक्कुआत हैं। फासलाती निज़ाम की कामयाबी जो है वह ना सिर्फ़ हमारे तदरीसी मवाद पे है, ना सिर्फ़ ट्यूटर्स और आपके राब्ते पे है, बल्कि ज़्यादातर जो है ज़िम्मेदारी वो आप पे है। आप इस सेमेस्टर में इस तदरीसी मवाद को अच्छी तरह पढ़िए, इसे समझिए, इसके ऊपर जो भी असाइनमेंट्स आपके ज़िम्मे की गई हैं उनको पूरी तनदही से कामयाबी के साथ मुकम्मल करके तो अपने ट्यूटर्स को दीजिए ताकि वो उनकी असेसमेंट कर सकें और यूनिवर्सिटी को ग्रेड भेज सकें। फासलाती निज़ाम की एक और ख़ूबी ये है कि ये एक तरह का ऑनर सिस्टम है। इस ऑनर सिस्टम की वजह से ना सिर्फ़ तालीम भी मिलती है बल्कि वो तरबियत भी होती है जिससे दानिश्वर पैदा किए जा सकते हैं।
अज़ीज़ तलबा, गुज़िश्ता महीने यूनिवर्सिटी इल्मी और अदबी सरगर्मियों का मरकज़ रही है। इस सिलसिले में गुज़िश्ता दिनों अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी और रूमी फोरम इस्लामाबाद के इश्तराक से Resonance of the East and West के मौजू पर एक रोज़ा बैनुल अक़वामी सेमिनार अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में मुनक़िद हुआ। इस सेमिनार के मेहमान खुसूसी पाकिस्तान में तुर्की के सफ़ीर एंगन सुइसल थे। उन्होंने अपने खिताब में कहा,
Uh, East is present and is part of the West, and West is present and part of the East. Uh, and when we are speaking of resonance of the East and West, you have to uh, remind that these are changing meanings throughout times. Uh, first of all, the creation of a communicative situation, more in terms of hermeneutics, uh, that will allow both Turks and uh, Europeans uh, from EU countries uh, to uh, try to come uh, to a more uh, positive understanding of their past, their present, and their future. So this is a major task. That's why uh, the Turkish uh, quest for membership, not only today, but since the Khilafat movement, uh, because I consider Khilafat movement when I read all the letters of the founding fathers of Pakistan, is a resonance of the East in the West, because it was a great quest and a great support of uh, the Muslims of the subcontinent to try to have a better understanding of what they consider as their fellow uh, uh, most brotherly uh, people in uh, the attitude they deserved from the European powers. So in that sense, uh, this resonance of the East in the West during the Khilafat movement was a European movement in that sense.
Seminar से खिताब करते हुए vice chancellor Allama Iqbal open university professor doctor Mahmudul Hasan Butt कहते हैं,
For us, as Muslim scholars, we need to be paying attention to our own heritage, the basic sources of knowledge, information, ideas, which have brought us to that commonality which could be the basis of a new resonance between East and West. And what I've tried to do is go back to A great master, poet, philosopher, Sufi, sheikh, teacher, who is not only Turkish and Pakistani common heritage, but who belongs to the world. Rumi Forum gave me the thought, why don't I go back and share with you some of my experiences with Rumi himself? I want more people to know that while there are Huntingtons of the world who talk about this danger, that danger, this religion has something to be worried about, here is a master who is becoming one of the most popular writers, at least in the United States.
Seminar से खिताब करते हुए Deputy Head of Mission of Turkey Mister Samiullah Lutfi ने कहा,
To remove not only the problems which are visible, but also the fundamental elements which give rise to them. We should therefore endeavor to raise awareness and take all necessary measures in our own geography first, while at the same time acting in harmony and concert at the international level. This is precisely where the Alliance seeks to add value by filling an important gap in the international arena and generating a serious web of solidarity against intolerance, prejudice, and the trend of polarization. Action and result-oriented projects are extending the coverage of the Alliance and enhancing its effectiveness.
अजीज़ तलबा, सेमिनार से रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर अनीस अहमद ने Resonance of East and West के मौजू पर कलीदी मुकाला पेश किया। उन्होंने मुख्तलिफ आलमी तहजीबों के बकाए बाहमी की अमली सूरत बयान करते हुए कहा,
In the West, you have people who are extremely gentle, polite, understanding. At the same time, people who are arrogant, impolite, and uncompromising. So is the humanity. Therefore, we cannot generalize and say that if some Muslims are of the view that West is their enemy, then West is definitely enemy. I think we have to go beyond these classifications of West and East, because Islam does not believe in that. Islam believes in that creator who is Rabb of Mashariq and Magharib, not just of East and West. Islam is not religion of the East nor of the West, but universal faith.
And we need to trans- transcend these human-made boundaries, because unless these perceptions are challenged, unless they are changed, we cannot develop any proper understanding of our own selves and others. When we talk again about perceptions, then ground reality is that Islam has been somehow misunderstood not only by the West, but by the Muslims. And that is not due to 9/11 or any recent event in history. I can quote a statement of Martin Luther from 16th century. He says, Islam is a movement of violence in the service of the Antichrist. It cannot be converted because it is close to reason. It can only be resisted by the sword, and even that with difficulty.
जदीद दौर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर है और ये हम जानते हैं कि दुनिया एक ग्लोबल विलेज है। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी अपने तलबा को जदीद तर्ज़ तालीम से आरास्ता करने के लिए हमेशा कोशां है। गुज़िश्ता दिनों यूनिवर्सिटी कैंपस में information and communication technology ICT building का संग बुनियाद रखने की तकरीब मुनक़िद हुई। इस तकरीब के मेहमान खुसूसी प्लानिंग कमीशन के deputy chairman engineer doctor Mohammad Akram Sheikh थे।
Enter होते हैं and we are
इस मौजू पर अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के प्रोजेक्ट डायरेक्टर इंजीनियर अताउल्ला शाह ने मंसूबे के बारे में ब्रीफिंग दी।
natural heating, and there is a central patio uh, which will cater for the natural heating and ventilation needs of the building.
मेहमान खुसूसी deputy chairman planning commission engineer doctor Mohammad Akram Sheikh ने अपने खिताब में कहा,
तो आज हम फाउंडेशन स्टोन ले करने लगे हैं। अगर इस बिल्डिंग की फाउंडेशन भी ठीक ना हुई तो बिल्डिंग ठीक नहीं बन पाएगी। अगर इस बिल्डिंग की डिज़ाइन में कुछ ख़राबी हो गई है तो वो ख़राबी परेशान करेगी। तो अगर हमारी अपनी बुनियादी सोच में और रुख में ख़राबी हो जाए तो वक्त के साथ साथ अगर आप एक डिग्री की रुख से हटे हुए हों तो वक्त के साथ साथ वो गैप बढ़ता चला जाता है। मैं नस्ल कौम मुसलमान तकरीबन डेढ़ अरब हो गए हैं।
ये डेढ़ अरब मुसलमानों की इज़्ज़त वो नहीं है। बिल्डिंगें आलीशान ज़रूर हैं, लेकिन जब कच्चे कोठों में हमारे सहाबी रहा करते थे तो दुनिया में किसी की ज़रूरत नहीं होती थी कि ऊंची आवाज़ से बोल जाए। जब हमारे पास बड़े बड़ी आलीशान बिल्डिंग्स हैं, लेकिन अंदर इंसान बैठे हुए हमारे जैसे हैं, हमें इज़्ज़त की नज़रों से देख कोई नहीं रहा। और वो आएगा थ्रू अगेन रुख और नीयत ठीक होने से। We'd like to close, sir, by saying that you will have our full support, inshallah, for improving the quality of education, enhancing education, spreading it wide and far and wide. But in addition to the technical education, the specific subject education, kindly do not neglect the character building of every individual and character building of the nation.
इस तकरीब की सदारत यूनिवर्सिटी के vice chancellor professor Mahmudul Hasan Butt ने की। उन्होंने जदीद दौर के तकाज़ों से हम आहंग होने के लिए यूनिवर्सिटी के मुस्तकबिल के लाए अमल के बारे में बताते हुए कहा कि यूनिवर्सिटी मुल्क भर में कायम अपने 40 इलाकाई दफातर और देही सतह पर 210 तालीमी इदारों में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और सैटेलाइट बेस्ड तालीमी मराकज़ कायम करेगी।
The first key element is that distance education today is not the old 20th century distance education. Sending materials through mail to students, letting them work on it, do their assignments, send them back, and take the examination. We need to blend, through the use of technology, distance education with face-to-face instruction. So the blended pattern is what we are going to be accomplishing out of this mega project. So one of the ways in which we plan on doing that is to develop this infrastructure through which we are going to have in this building all those facilities to develop e-materials, have the hub to uplink those materials in through the satellites, and then take them down to currently planned 210 sites.
अज़ीज़ तलबा, साइंस की इस दुनिया में केमिस्ट्री का भी अहम किरदार है। यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री ने गुज़िश्ता दिनों शोबा केमिस्ट्री के ज़ेर एहतमाम हायर एजुकेशन कमीशन और पाकिस्तान केमिकल सोसाइटी के तआवुन से एटॉमिक एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रोमेट्री के मौजू पर दो रोज़ा ट्रेनिंग कोर्स मुनक़िद किया। ट्रेनिंग कोर्स से यूनिवर्सिटी के vice chancellor doctor Mahmudul Hasan Butt, Member academic higher education commission professor doctor Riazul Haq Tariq और
So instead of being consumers, we need to be producers of these tools and instruments. For guidance in MPhil and PhDs and for doing research. Sir,
Keep it up. It's just a beginning.
Pakistan chemical Society के professor doctor Mohammad Deen ने खिताब किया।
There's many, many things which you have to learn. As I told you, the best thing would be when you learn how to maintain this, as you have mentioned, sir.
आखिर में vice chancellor Allama Iqbal open university और member academic higher education commission professor doctor Riazul Haq Tariq ने शुरका में सर्टिफिकेट्स तकसीम किए। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की चार फैकल्टीज़ हैं। इनमें faculty of social sciences and humanities सबसे बड़ी फैकल्टी है। गुज़िश्ता दिनों ऑथर एट the faculty के हवाले से उर्दू की मारूफ खातून शायरा डॉक्टर रेहाना कमर अमेरिका से तशरीफ़ लाईं तो उनके एजाज़ में एक तकरीब मुनक़िद हुई। तकरीब में फैकल्टी के तमाम असातिज़ा कराम ने हिस्सा लिया। मेहमान शायरा ने अपनी शायरी के नमूने हाजरीन को सुनाते हुए कहा,
मेरे मकान के अंदर कई मकान बने, अगर मैं तुमको बता दूं तो दास्तान बने। अब उसके नाम लगी हूँ तो उसकी मर्ज़ी है, अब उसके नाम लगी हूँ तो उसकी मर्ज़ी है, वो मेरी जान पे बनाए कि मेरी जान बने। सबका एहसान उठाने की ज़रूरत क्या है, सबका एहसान उठाने की ज़रूरत क्या है, साथ हो तुम तो ज़माने की ज़रूरत क्या है। और मसला दोनों का है, तय भी करेंगे दोनों, मसला दोनों का है, तय भी करेंगे दोनों, शहर को बीच में लाने की ज़रूरत क्या है। मसला दोनों का है, तय भी करेंगे दोनों, शहर को बीच में लाने की ज़रूरत क्या है। दिल से तय करके किसी रोज़ अलग हो जाओ, दिल से तय करके किसी रोज़ अलग हो जाओ, छोड़ना है तो बहाने की ज़रूरत क्या है।
अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जैसा कि आप जानते हैं कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने आपकी खिदमत के लिए मुल्क के तूल अर्ज़ में अपने रीजनल ऑफिसेज कायम किए हुए हैं। गुज़िश्ता दिनों यूनिवर्सिटी के मेन कैंपस में रीजनल डायरेक्टर्स की कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई। इस कॉन्फ्रेंस से जनाब vice chancellor professor doctor Mahmudul Hasan Butt ने खिताब करते हुए कहा,
And faculty responsibility includes these four key things. We give you the textbooks, we give you a syllabus which has been very carefully developed, but then your responsibility is to implement it, both for transmission, transmission of information as well as for training of the minds.
If we think that our role is simply to have this flock come in because they are my 60% revenue and I don't have to threaten them with anything, and I have to accept 90% plagiarism. I shared that data with you guys. Unacceptable. Totally unacceptable for any reason. So if you say you are powerless, you are not. Because we are given in the agreement, quality is determined by not just the textbooks and the materials of instruction that we sent from here, but by the faculty. Faculty with full authority, including the authority to lay down the academic rules of attendance, of production of work, what is expected of the students to do.
अज़ीज़ तलबा, ये थी तकरीबात के हवाले से कुछ बातें। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। इस प्रोग्राम और यूनिवर्सिटी के बारे में अगर आप कुछ पूछना चाहें या कोई तजवीज़ देना चाहें तो हमारा पता है programme AIOU Magazine, Institute of Educational Technology, Allama Iqbal Open University, Islamabad. इसके साथ ही अपनी मेज़बान कुर्रतुलैन हैदर को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।